जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, मैं आप सभी के लिए फिर से एक नई खुशखबरी लेकर आया हूँ। आप सभी के लिए असम राइफल में जल्दी आपको न्यू वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और साथियों, इसमें आपका जो है सिंपल टेंथ और ट्वेल्थ पास मांगा हुआ है। ठीक है साथियों, अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो आप इसको ज़रूर अप्लाई करिएगा। इसमें आपको पूरी डिटेल मैं आपके अपनी वीडियो पर देने वाला हूँ। आप वीडियो पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा, आपको ए टू जेड जानकारी मेरे इस वीडियो पर आपको मिलने वाली है। सबसे पहले मैं मैंने आपको बता दिया, अगर आप असम राइफल में जाना चाहते हो तो आप इस वैकेंसी को भरने से ना चूकिएगा। ठीक है साथियों, इसमें ओनली टेंथ और ट्वेल्थ पास मांगा हुआ है। और आपका जो है, मैं इस वीडियो पर एज लिमिट, हाइट और पोस्ट इसकी पूरी जानकारी ए टू जेड पूरी जानकारी अप, अपने इस वीडियो पर देने वाला हूँ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही जॉब अपडेट के लिए। साथियों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो वैकेंसी आने वाली है आपकी ऑनलाइन मोड में आपको ये वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। अब हम नीचे बात कर लेते हैं साथियों असम राइफल शॉर्ट डिटेल की। मैंने आपको बताया था रिक्वायरमेंट आपका असम राइफल का रहने वाला है। आपको नेम ऑफ पोस्ट, बहुत सारी पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है और 800 से प्लस आपकी पोस्ट आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। सबसे पहले हम फीस की बात कर लेते हैं तो जनरल के लिए और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए आपको सौ रुपये लगने वाला है और एस टी एस सी के लिए किसी भी फ़ीस का प्रावधान नहीं रखा गया है। पेमेंट की बात करें तो आपका जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन मोड होगा और आपका जो ऑनलाइन आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। एज लिमिट की बात कर लेते हैं साथियों, तो मिनिमम आपका जो अठारह ईयर होना चाहिए और मैक्सिमम आपका पच्चीस ईयर तक रहना चाहिए। यहाँ पर साथियों ट्रेडमैन के लिए ओनली तेईस ईयर तक दिया गया है। पच्चीस ईयर की बात करें तो यहाँ पर साथियों जनरल वालों के लिए लास्ट पच्चीस ईयर तक दिया गया है। ठीक है साथियों, और ओबीसी और ओबीसी के लिए तीन साल की छूट दी गई है, दिया गया है, एज एज रिलैक्सेशन दिया गया है और एस टी एस सी के लिए फाइव ईयर का रिलैक्सेशन दिया हुआ है। ठीक है साथियों, गवर्नमेंट रूल के मुताबिक। अब हम यहाँ पर बहुत सारी पोस्ट देखने को मिलने वाली है। अब हम अब हम यहाँ पर आपको असम राइफल की वैकेंसी के बारे में बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको क्लर्क की पोस्ट देखने को मिलने वाली है, बार्बर की, कुक की, सफाई वाला और आईटीआई रिलेटेड और ट्रेड, ऑल ट्रेड आपको देखने को मिलने वाले हैं। और आपकी जो पोस्ट है आठ सौ प्लस से ऊपर आपको वैकेंसी इसमें देखने को मिलने वाली है। फिर हम बात कर लेते हैं साथियों इसमें कि असम राइफल जो वैकेंसी है उसमें अलग अलग ट्रेड पर क्या क्या एलिजिबिलिटी लाया गया है। ठीक है साथियों, सबसे पहले हम कुक की बात कर लेते हैं। तो कुक में आपका साथियों matriculation pass from any recognised board of university, तो आपका इसमें साथियों सिंपल टेंथ और ट्वेल्थ पास मांगा हुआ है। मैट्रिकुलेशन मतलब टेंथ पास मांगा हुआ है। ठीक है साथियों, यहाँ पर क्लर्क की बात कर लेते हैं तो क्लर्क में आपका जो है साथियों ट्वेल्थ पास मांगा हुआ है और आपका जो है स्किल टेस्ट मांगा हुआ है, मतलब टाइपिंग इंग्लिश की आपका जो है पैंतीस बी पी एम होना चाहिए और हिंदी में आपका जो है तीस बी पी एम होना चाहिए मैक्सिमम। ठीक है साथियों, वाशरमैन की बात कर ले तो आपको सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है और आपका जो है प्रैक्टिकल नॉलेज इसमें रखा गया है।
अब हम बात कर लेते हैं बार्बर की। तो बार्बर में आपका टेंथ पास मांगा हुआ है सिंपल, और आपका जो इसमें ट्रेड से रिलेटेड नॉलेज मांगा हुआ है। सफाई वाला में भी आपका जो है टेंथ पास मांगा हुआ है और ट्रेड से रिलेटेड आपका नॉलेज मांगा हुआ है। अब मैं बात कर लूँ आईटीआई रिलेटेड पोस्ट की, तो साथियों आईटीआई में आपका टेंथ पास मांगा हुआ है और आईटीआई पास होना बहुत ही ज़रूरी है। और ग्रुप ऑफ इलेक्ट्रीशियन ग्रुप, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन ग्रुप के अंदर जो जो ग्रुप आते हैं वो सब आपका मांगा हुआ है। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड की बात करें तो यहाँ पर आपका जो एजुकेशन सर्टिफिकेट लगेगा, Aadhaar card, tenth pass marksheet, latest passport size photo, mobile number और ईमेल आईडी रहेगा, सिग्नेचर पीएनबी इमेज रहेगा, कास्ट सर्टिफिकेट रहने वाला है और आप जो है एक्सपेंसेस सर्टिफिकेट मतलब आईपी एप्लीकेशन लगेगा और आपका जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगने वाला है। ठीक है साथियों, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको जो है आप जो ऑनलाइन मोड करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको उसमें पहुंचाना होगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं साथियों पीईटी की बात कर लेते हैं, मतलब आपका फिजिकल क्या रहने वाला है। सबसे पहले मैं आप बात कर लेता हूँ मेल की। आप मेल के लिए फाइव किलोमीटर रनिंग चौबीस मिनट में आपको क्वालिफाई करना होगा और जो है आपका फीमेल के लिए one point six kilometre running रहेगी और साढ़े आठ मिनट में आपको क्वालिफाई करना होगा। लद्दाख रीजन के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर रहने वाला है। ठीक है साथियों, छः मिनट में यहाँ पर आठ सौ मीटर इन चार मिनट में फीमेल का रहेगा। हम पीएसटी की बात कर लेते हैं साथियों। सबसे पहले आपका जो मेल के लिए ट्रेडमैन के लिए एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट रखा गया है और फीमेल का ट्रेडमैन में एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट रखा गया है और मेल के लिए क्लर्क में एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहेगा और फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर रहेगा। S T north east state वालों के लिए फाइव सेंटीमीटर की छूट दिया गया है और फीमेल को भी फाइव सेंटीमीटर की छूट इसमें दिया गया है। साथियों, अब मैं यहाँ पे अप्लाई मोड की बात कर लेता हूँ, ये फॉर्म कब आने वाले हैं। साथियों, यहाँ पर स्टार्टिंग डेट जून बताया गया है और आपका लास्ट डेट जुलाई बताया गया है। सबसे पहले मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको देने वाला हूँ। साथियों, अभी जो है 2021 का जो सिलेक्शन प्रोसेस अभी अटका हुआ है, अभी जो 2021 में असम राइफल की भर्ती आई हुई थी उसका सिलेक्शन प्रोसेस अभी पूरा नहीं हुआ है। जैसे यदि अब वो पूरा हो जाएगा तो आपका जो है जल्दी जून तक, ऐसा माना जा रहा है कि जून तक इसका सिलेक्शन, सिलेक्शन प्रोसेस पूरा हो जाएगा और जून के बाद जैसे ही उसका सिलेक्शन प्रोसेस हो जाएगा तो आपको जून में आपको ये वैकेंसी जल्दी देखने को मिलने वाली है। तो आप तैयारियां जारी रखिए। साथियों, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी C I S F fire vacancy I C I S F constable fire का एप्लीकेशन अप्लाई नहीं किया तो जल्दी कीजिएगा और बी एस एफ ट्रेडमैन का भी आप जल्दी इसको अप्लाई कीजिएगा क्योंकि इसकी लास्ट डेट जल्दी होने वाली है। तो साथियों, आप तैयारी जारी रखिएगा, आपका जो है जून के माह में ये वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। ठीक है साथियों, आई होप आप वीडियो समझ गए होंगे और जल्दी आप असम राइफल की पोस्ट पर न्यू भर्ती देखने को आपको मिलने वाली है। साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ऐसे ही Job alert के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।